नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम दोस्तों, आप सभी का स्वागत है Guruji world exam study platform में। This is Dheeraj Dwivedi from Guruji world. दोस्तों, आज की इस वीडियो में ज्योग्राफी के आगे की श्रृंखला में बात करने वाले हैं वोल्केनोज यानी ज्वालामुखी। हम जबरदस्त तरीके से इमेजेस और फिगर से आपके दिमाग में सेट करने की कोशिश करेंगे आने वाले, आगे आने वाले कुछ मिनटों में। तो एक पेन एक कॉपी ले लीजिएगा। हर फैक्ट आपको बहुत अच्छी तरीके से देखना है जिससे एग्जाम में कोई भी क्वेश्चन छूटे ना। आपको क्या लगता है कि क्या पृथ्वी के मुख से ज्वाला या आग निकलना ही ज्वालामुखी है? जी नहीं, आप गलत हैं। आपसे क्वेश्चंस बहुत पूछे जाते हैं कि सिंडर, मैग्मा या क्रेटर या इनसे फैक्ट जो भी बनते हैं वो क्या हैं, ठीक है ना, और इनको किन किन पॉइंटों में देखा जा सकता है। तो एक पेन एक कॉपी ले लीजिएगा, अपना कोई भी क्वेश्चंस यहाँ पर गलत नहीं होना चाहिए। चलते हैं, हर बहन हर भाई इस वीडियो में पहली बार विजिट करें हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लें। यहाँ पर श्रृंखला चल रही है, यह व्याख्यात्मक क्लास रहेगी आपकी। तो एक पेन कॉपी में सबसे पहले नोट डाउन करेंगे कि ज्वालामुखी चैप्टर, और ज्वालामुखी को पूरा हम फिगर वाइज पर डालते हैं। देखिएगा, ज्वालामुखी सबसे पहले हम देख लेते हैं कि इसकी परिभाषा क्या होती है। ज्वालामुखी एक्चुअल में किसे कहते हैं, सिंपल सी बात है, आप जानते होंगे। लेकिन अगर हम फिर भी बात करें कि ज्वालामुखी वह विविर है। विविर मीन्स क्या होता है, छिद्र होता है। विवर मीन्स क्या होता है सर, छिद्र हो, छिद्र होता है, यानी जहां से पृथ्वी के सतह से पार्टिकल्स का उद्भव होना, यानी जिसका संबंध पृथ्वी के आंतरिक भाग से है। पृथ्वी का आंतरिक भाग मतलब भूगर्भ की बात कर रहा है। भूकंप की भी अगर हम कहें तो भूकंप में भी क्या होता है, पृथ्वी का आंतरिक भाग ही हलचल करता है। ज्वालामुखी भी इस तरीके का है। लेकिन अगर हम बात करें कि यहां पर आंतरिक भाग में जैसे लावा, राख, गैस व जलवाष्प का उद्गार होना ही ज्वालामुखी होता है। कुल मिलाकर ताप, दाब, घनत्व आदि का परिवर्तन जब होता है तो हम कहते हैं कि पृथ्वी से निकलने वाले पदार्थों को हम ज्वालामुखी एक नाम दे देते हैं। सिंपल सी बात यह है देसी भाषा में, ठीक है। अब हम बात करते हैं फिगर्स से, और फिगर से पहले एक पॉइंट आपको नजरअंदाज बिल्कुल नहीं करना है। ये पॉइंट बहुत ही एग्जाम में पूछा जाता है, तो नोट पॉइंट में एक और लिख लेना है कि प्रकृति का सुरक्षा वाल्व किसे कहा जाता है, तो प्रकृति का सुरक्षा वाल्व वोल्केनोज या ज्वालामुखी को कहा जाता है, ठीक है। अच्छी तरीके से पॉइंट को याद रखिएगा। अब हम बात करते हैं तीन पॉइंट जो एग्जाम में बहुत ही धूम मचाते हैं कि क्रेटर, मैग्मा और सिंडर क्या है। अगर ये तीन पॉइंट जान लीजिएगा कि समझ लीजिएगा आपने 80% ज्वालामुखी को खत्म कर दिया। अब देखिएगा क्रेटर और मैग्मा और सिंडर, मैग्मा और लावा में भी बच्चे बड़ा ही कंफ्यूज होते हैं। तो ध्यान देने वाली बात यह है क्या सर कि सबसे पहले क्रेटर को जानते हैं। क्रेटर क्या होता है? क्रेटर दोस्तों अभी लिखना नहीं है कि क्रेटर अभी लिखना नहीं है, ना मैग्मा लिखना है ना सिंडर लिखना है। क्या होता है जब भी पृथ्वी की बात करें, जब भी हमारी पृथ्वी नॉर्मल पृथ्वी है, और ये नॉर्मल पृथ्वी होने में क्या हुआ, इस पृथ्वी के अंदर क्या हुआ, यहां पर हलचल हुई ताप दाब इत्यादि का परिवर्तन से, तो हमारा क्या हुआ, अचानक से यहाँ पर पृथ्वी फूटी और छिद्र से क्या निकला, मैग्मा या कुछ भी हम जिसको बोलते हैं, कुछ भी निकला, यानी पदार्थ निकला जिसको हम कहते हैं आग निकली, और हमने उसका नाम दे दिया ज्वालामुखी। तो जहाँ से वो पार्ट निकलते हैं, जहाँ से वो पार्ट निकलते हैं, ध्यान दीजिएगा, जो कप का आकार होता है उसको हम क्रेटर कहते हैं। क्या सर? जहाँ से वो पार्ट निकलते हैं, पृथ्वी के आंतरिक भाग से निकले हुए पदार्थ का जो भाग होता है वो क्रेटर होता है। समझ रहे ना मेरी बात? समझ रहे ना मेरी बात? जी हाँ। अब ये मैग्मा क्या है? मैग्मा दोस्तों क्या होता है कि मैग्मा जो धरती से, धरती के अंदर, देखो धरती ये प्लेन है ऊपर और हम यहाँ पर खड़े हैं और अचानक धरती फूटी तो इसमें क्या हुआ, अंदर से कुछ निकला आग टाइप का। तो मैग्मा क्या होता है, धरती के नीचे का तरल भाग होता है, धरती के नीचे का। अब देखो मैग्मा और लावा में फर्क समझना, धरती के नीचे का तरल भाग अगर पृथ्वी पर आए तो वो मैग्मा कहलाता है, और जम जाए आकर ऊपर तो फिर क्या हो जाता है, वो लावा हो जाता है। अब आपसे एक कॉन्सेप्ट क्लियर कराना चाहता हूं कि मैग्मा और लावा में क्या अंतर है। मैग्मा आपको यहां पर नोट पॉइंट लिख लेना है कि मैग्मा किसे कहते हैं। मैग्मा दोस्तों कहते हैं धरती के नीचे का जो तरल पदार्थ होता है उसको मैग्मा कहते हैं। और लावा क्या कहते हैं, यही तरल पदार्थ अगर धरती के ऊपर आ जाए और जम जाए आकर तो इसको लावा कहते हैं। अभी लिखा देंगे सब कुछ। सिंडर क्या है? सिंडर दोस्तों याद रखना है कि सिंडर किसे कहते हैं। अब देखो सिंडर हमारा पॉइंट ये होता है कि जब हम लावा निकल आता है वो जम जाता है, जो निकले निकले टुकड़े होते हैं, टुकड़े होते हैं पृथ्वी के अंदर, वो टुकड़े क्या होते हैं, वही सिंडर होते हैं। तो क्रेटर क्या हुआ? क्रेटर हुआ वो कप का आकार जहां से चीजें निकलती हैं। मैग्मा क्या हुआ? धरती के अंदर का तरल पदार्थ। लावा क्या हुआ? धरती के बाहर का तरल पदार्थ। सिंडर क्या हुआ? उनसे निकले पार्टिकल्स। ठीक है, याद रखिएगा। अब हम बात करते हैं पॉइंट में कि सिंडर किसे कहते हैं। अब आपको लिख लेना है सिंडर किसे कहते हैं। देखो क्रेटर जरूर लिख लेना, क्रेटर आपको लिख लेना अपने हाथ से कि जहां से पार्ट निकलते हैं। सिंडर किसे कहते हैं? हवा में उड़ा हुआ लावा जब ठंडा होकर छोटे ठोस टुकड़ों में बदल जाता है तो उसे सिंडर कहते हैं। मतलब नीचे से निकले हुए जो आप बहुत तेजी से जा रहे हैं और ये क्या हुआ, थोड़े देर बाद ये गिरे आके, यहाँ पर गिरे आके, ये देखो गिरे ही तो होंगे तभी तो ये ऊंचा इतना बना, तो ये ठंडे होकर नीचे गिर गए हैं, तो ये सिंडर कहलाते हैं। मतलब हवा में उड़ा हुआ लावा ठंडा होकर छोटे ठोस टुकड़ों में बदल जाता है, उसे हम सिंडर कहते हैं। पॉइंट नंबर नेक्स्ट है कि मैग्मा किसे कहते हैं। अब मैग्मा को लिखना है कि धरती के नीचे का, अब देखो धरती के नीचे दिखाई नहीं देता है, जो धरती के नीचे तरल पदार्थ में जो जमा हुआ है उसको हम मैग्मा कहते हैं। और यही अगर निकल के, ये क्या हो रहा है, यही निकल के ये बाहर जम जाता है तो हम इसी को कहते हैं, क्या कहते हैं सर जी, इसी को कहते हैं लावा। अब लावा में पॉइंट क्या लिखना है कि धरती के ऊपर आने वाला ज्वालामुखी का तरल पदार्थ लावा कहलाता है और धरती के नीचे का जो तरल पदार्थ है वो मैग्मा कहलाता है। तो दोनों डिफरेंस समझ गए। ये चीजें बहुत सारे बच्चे नहीं जानते हैं और geography में बहुत ही ज़्यादा उन्होंने पढ़ भी रखा है, लेकिन फिर भी बच्चों ने यहाँ पर आने वाले एग्जाम्स में क्वेश्चंस गलत किए हैं। तो याद रखना है, दोनों पॉइंट को अच्छी तरीके से नोट डाउन कर लेना।
अब बात आती है सर जी, यहाँ पर लावा हो गया, मैग्मा हो गया, सिंडर हो गया। ये काल्डेरा क्या है? काल्डेरा दोस्तों होता है पुराने ज्वालामुखी के ऊपर, ध्यान दीजिएगा, पुराने ज्वालामुखी के ऊपरी सिरे पर बने क्रेटर को। क्रेटर हमने आपको बताया कि क्रेटर क्या होता है। क्रेटर वो होता है जहां से पदार्थ निकलते हैं एकदम से अचानक, और पुराने ज्वालामुखी के ऊपरी सिरे पर बने क्रेटर को क्या कहते हैं? काल्डेरा कहते हैं। तो अगर क्वेश्चन में यह आए कि काल्डेरा का संबंध किससे है, तो बस इतना आंसर लगाना है, ज्वालामुखी से संबंध है। क्या है? ज्वालामुखी से संबंध है। है क्या? पुराने ज्वालामुखी का सिरा है, ठीक है ना, बहुत बढ़िया। अब बात आती है ट्रिक से आपको बता देते हैं कि ज्वालामुखी में कौन-कौन सी गैसेस निकलती हैं। ज्वालामुखी में गैसेस कौन-कौन सी निकलती हैं, तो जीके ट्रिक्स में आज की ट्रिक है जल का सोना। अब ये याद रखना है, बहुत बार एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है कौन सी गैस नहीं निकलती है, कौन सी गैस निकलती है, तो हमें निकलने वाली याद रखना है। कॉन्सेप्ट जब क्लियर होगा तो हम तो कोई भी क्वेश्चन कर सकते हैं। तो याद रखिएगा, जल का को सोना, जल को सोना है। अब देखो जल को सोना है में जल का मतलब होता है जलवाष्प, जो सबसे ज्यादा होती है, 60 से 70% जलवाष्प की मात्रा होती है ज्वालामुखी में। अगर क्वेश्चन में यह है, ये आए कि ज्वालामुखी में सबसे ज्यादा क्या निकलती है, तो जलवाष्प निकलती है। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, स्टार बना के लिख लेना, ठीक है। बात करते हैं ज्वालामुखी से निकलने वाली गैस में अगली अगले पॉइंट की बात करते हैं, तो जल को सोना है में को का मतलब होता है कार्बन डाइऑक्साइड और सो का मतलब है सल्फर डाइऑक्साइड और ना का मतलब होता है नाइट्रोजन। तो जलवाष्प निकलती है, कार्बन डाइऑक्साइड, सल्फर डाइऑक्साइड और नाइट्रोजन गैस, ये सभी ज्वालामुखी के उद्भव होने के पश्चात निकलती हैं। तो अब कोई भी क्वेश्चन आपको नहीं रोक पाएगा कि कौन सी गैस निकलती नहीं है, ये भी कर लोगे, और कौन सी गैस निकलती है ये भी कर लोगे। जलवाष्प, carbon dioxide, sulphur dioxide, nitrogen, ये चार गैसेस आपको याद रखनी है। थोड़ी मात्रा में अमोनिया भी आ जाती है, ठीक है, बहुत बढ़िया। अब बात करेंगे ज्वालामुखी के नेक्स्ट पॉइंट पर, तो ध्यान दीजिएगा कि ज्वालामुखी के नेक्स्ट पॉइंट हमारा यह है कि भाई उद्गार की अवधि के अनुसार ज्वालामुखी को कितने भागों में बांटा गया है। अब इस तरीके से हम आपको बताएंगे कि आपको बोरियस लगेगा नहीं है चैप्टर, कि उद्गार अवधि के अनुसार ज्वालामुखी तीन प्रकार के होते हैं। पहला है सक्रिय ज्वालामुखी, दूसरा है प्रसुप्त ज्वालामुखी, तीसरा है मृत या शांत ज्वालामुखी। आप सभी को बच्चा बच्चा जानता है, लेकिन यहाँ से आने वाले क्वेश्चंस कितने लोग जानते हैं या एग्जाम में क्वेश्चंस गलत ना हो ये कितने लोग जानते हैं, ये डिपेंड करेगा, है ना। तो अब बात करते हैं सर जी सक्रिय ज्वालामुखी का अर्थ क्या है। पहला पॉइंट था हमारा कि सक्रिय ज्वालामुखी, सुसुप्त ज्वालामुखी या प्रसुप्त ज्वालामुखी या मृत ज्वालामुखी, तीन तरीके की उत्पत्ति के आधार पर बांटा गया ज्वालामुखी को। पहला है सक्रिय ज्वालामुखी का अर्थ क्या है। ऐसे ज्वालामुखी जिनके मुख से हमेशा धूल, धुआं, बाष्प, गैस, राख, लावा इत्यादि पदार्थ निकलते रहते हैं, उनको हम सक्रिय ज्वालामुखी। मतलब सक्रिय का मतलब होता है जहां ऐसी ज्वालामुखी का नाम है जो हमेशा सक्रिय रूप से अपनी भूमिका निभाती हैं, सक्रियता रहती है, हमेशा उनके मुख से हमेशा धुआं या जलवाष्प कुछ भी निकलता रहता है पृथ्वी के अंदर से, आंतरिक भाग से, चाहे जलवाष्प की बात हो, मैग्मा लावा की बात हो, है ना, सिंडर की बात हो, तो ये पार्ट आपके निकलते रहते हैं, उनको हम सक्रिय ज्वालामुखी के नाम से जानते हैं।
अब पॉइंट आता है कि वर्तमान में सक्रिय ज्वालामुखी की संख्या कितनी है, तो वर्तमान में पूरे विश्व में सक्रिय ज्वालामुखी की संख्या 500 से अधिक है। कुल मिलाकर हम कह सकते हैं कि 500 से 600 के मध्य में सक्रिय ज्वालामुखी की है, ये संख्या याद रखिएगा। पॉइंट नंबर नेक्स्ट है कि विश्व का सर्वाधिक सक्रिय ज्वालामुखी कौन सा है? विश्व का सर्वाधिक सक्रिय ज्वालामुखी कौन सा है? ये किलायु है। अब किलायु है कहां पर? ये हवाई द्वीप का है, ठीक है। किलायु कहां पर है सर जी? हवाई द्वीप का है। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, बहुत ही बार ये क्वेश्चन पूछा गया है, ठीक है। बहुत ही बार ये क्वेश्चन पूछा गया है कि किलायु, किलायु कहां पर है, तो ये हवाई द्वीप में है। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बेहतरीन। अब देखिएगा यहां पर हम सारी ज्वालामुखी को हम लास्ट में पढ़ेंगे कि कौन कौन सी ज्वालामुखी कहां पर है। अब एक और क्वेश्चन आता है, भारत से संबंधित आता है कि सक्रिय ज्वालामुखी बैरन द्वीप किस जगह पर है? कि सक्रिय ज्वालामुखी बैरन द्वीप किस जगह पर है, तो यह है अंडमान निकोबार में। अंडमान निकोबार कहाँ है? भारत की अगर हम बात करेंगे लक्षद्वीप पार्ट पड़ता है, ये अंडमान निकोबार पड़ता है, है ना। तो यहाँ पर अगर हम बात करें, यहाँ पर आपका पड़ेगा वे ऑफ बंगाल और यहाँ पर अरब सागर पड़ेगा। अंडमान निकोबार का सबसे लास्ट पॉइंट है पिग्मिलियन पॉइंट, ठीक है, याद रखिएगा। अंडमान निकोबार में ही बैरन द्वीप है। हंड्रेड से भी ज़्यादा बार एग्जाम में पूछा गया क्वेश्चन ये रहेगा। सक्रिय ज्वालामुखी आ, अभी तक जितने भी भारत में एग्जाम हुए हैं सभी में, तो आपके में क्यों नहीं आ सकता, बिल्कुल आएगा, तो याद रखिएगा। नेक्स्ट अगर हम बात करें, अब हमारा दूसरा हमारा ज्वालामुखी जिसका नाम है प्रसुप्त ज्वालामुखी। ऐसे ज्वालामुखी जिसमें लंबे समय से उद्गार नहीं हुआ है, लेकिन कभी भी यह सक्रिय हो सकता है। सक्रिय ज्वालामुखी पहला पार्ट मैंने पढ़ा था कि हमेशा उद्गार होने वाला सक्रिय ज्वालामुखी कहलाता है, लेकिन अभी प्रसुप्त ज्वालामुखी पढ़ रहे हैं तो कह रहे हैं कि जिनमें अभी उद्गार नहीं हुआ है लेकिन होने की संभावना प्रबल है, कभी भी हो सकता है, पता नहीं कब फूट जाए, तो हम कहते हैं प्रसुप्त ज्वालामुखी, ठीक है। अब बात करते हैं कि अंडमान निकोबार में नराकोंडम द्वीप कौन सा ज्वालामुखी है। हमने अभी बैरन द्वीप वाला अभी बात करा, हमने कहा अंडमान में है, सक्रिय में आता है, लेकिन यह अंडमान निकोबार में नार, नारकोंडम द्वीप है, वो कैसा ज्वालामुखी है, क्वेश्चन में आया तो प्रसुप्त ज्वालामुखी है, ठीक है। कैसा ज्वालामुखी है? प्रसुप्त ज्वालामुखी है। नारकोंडम द्वीप किससे संबंधित है? ज्वालामुखी से संबंधित है। कहाँ है? अंडमान निकोबार में है। तो सारे पॉइंट आपको क्लियर होने चाहिए, ठीक है, इसलिए बहुत ही अच्छी तरीके से इन पॉइंट को देखिएगा और समझिएगा। पॉइंट नंबर नेक्स्ट है हमारा कि तीसरा है उत्पत्ति के आधार पर। लास्ट और तीसरा कह रहा है कि मृत या शांत ज्वालामुखी किसे कहते हैं? ऐसे ज्वालामुखी जिसमें ऐतिहासिक काल में कोई उद्गार नहीं हुआ है और ना ही दोबारा सक्रिय होने की संभावना नजर आती है। मृत या शांत ज्वालामुखी, क्योंकि नाम से ही लग रहा है, मृत या शांत ज्वालामुखी वो ज्वालामुखी होता है जिनमें कोई भी उद्गार नहीं हुआ है और ना ही होने की संभावना है। अब क्या कॉन्सेप्ट क्या है, ध्यान दीजिएगा। कॉन्सेप्ट यह है कि जब भी ज्वालामुखी का कॉन्सेप्ट हम लोग पढ़ते हैं तो हम कहते हैं कि पृथ्वी के आंतरिक भाग से मैग्मा ऊपर जाता है और लावा के रूप में परिवर्तित होता है, तो हम कहते हैं कि आग जो उगलती है वही ज्वालामुखी होती है।
और जहाँ से चीज़ें निकलती हैं उनको हम कहते हैं सर जी क्रेटर। अब ये बताओ इसमें क्यों ऐसा ज्वाला, ऐसा पॉइंट क्यों हमने कह दिया है कि मृत ज्वालामुखी पहले तो उद्गार होता रहा है लेकिन अब क्यों नहीं होता है? अब इसलिए नहीं होता है क्योंकि ये जो है अब इनकी कैपेसिटी खत्म हो चुकी है और इनके मुख में क्या हो गया है, पानी भर गया है, ठीक है, पानी भर गया है, तो ये अब बिल्कुल इनकी कैपेसिटी क्षमता खत्म हो चुकी है, मृत या शांत ज्वालामुखी होते हैं, ठीक है, बहुत अच्छे। सक्रिय ज्वालामुखी अधिकांश कहाँ पर पाया जाता है? तो सक्रिय ज्वालामुखी अधिकांश पाया जाता है प्रशांत महासागर के तटीय भाग में। सबसे ज्यादा प्रशांत महासागर के तटीय भाग में सक्रिय ज्वालामुखी पाए जाते हैं। सक्रिय ज्वालामुखी होता क्या है? जहां पर उद्गार हमेशा होते रहते हैं। बात करेंगे ज्वालामुखी से इंपॉर्टेंट फैक्ट की तरफ आगे बढ़ते हैं कि हमने एक बार फिर से मैं बताऊंगा कि पृथ्वी के अंदर का तरल भाग क्या होता है, मैग्मा होता है। पृथ्वी के अंदर बाहर जो जब भाग आ जाता है, ये देखिए भाग जो बाहर आ गया है, ये जम गया है, इसको हम लावा कहते हैं। तो अंदर का पार्ट मैग्मा है, बाहर का पार्ट लावा है। निकलने वाले पदार्थ को हम ठंडा हो जाता है, इसको हम सिंडर कहते हैं, ठीक है ना। और जहां से निकलते हैं उसको हम क्या कहते हैं सर जी, क्रेटर कहते हैं, ये भी याद रखिएगा। अब हम चलते हैं पॉइंट नंबर नेक्स्ट पर। तो पॉइंट नंबर नेक्स्ट है जलवाष्प। तो जलवाष्प याद रखिएगा कि जलवाष्प यानी ज्वालामुखी उद्भेदन के समय सर्वप्रथम गैसें व जलवाष्प बाहर आते हैं। इसमें जलवाष्प की मात्रा सर्वाधिक होती है। हमने आपसे कहा, अभी ट्रिक मैंने ऊपर आपको बताई कि सबसे ज़्यादा कौन सी गैसेज होती है, तो जलवाष्प सबसे ज़्यादा होती है, 60 से 90% मात्रा ज्वालामुखी में होती है। तो ज्वालामुखी में याद रखना है जल को सोना है, जलवाष्प, कार्बन डाइऑक्साइड, ये ट्रिक हमने बताई थी, है ना जी हाँ, बहुत बढ़िया। सल्फर की बात हुई थी और नाइट्रोजन की बात हुई थी। ये गैसेज आपकी केवल ज्वालामुखी से निकलती हैं, थोड़ी मात्रा में अमोनिया भी निकलती है। बात करेंगे दोस्तों यहाँ पर हमने आपको एक चित्र भी बताया है, जहां से अगर हम बात करें ये ज्वालामुखी पाइप की बात करते हैं तो ये ज्वालामुखी की बात करें, यहाँ से पदार्थ निकलते हैं तो इसको हमने दे दिया ज्वालामुखी क्रेटर, ठीक है, ज्वालामुखी छिद्र या हम कुछ भी बोल सकते हैं। और ये जो आता है ये शंकु बन जाता है, देखो अंदर से पदार्थ निकलेंगे तो बाहर आके कहीं ना कहीं जमेंगे। जब अंदर की बात करें तो यहाँ पर होता है आपका मैग्मा, जब बाहर आके जम जाते हैं तो फिर क्या हो जाता है, ये लावा हो जाता है, याद रखिएगा। पॉइंट नंबर नेक्स्ट कह रहा है कि किन महाद्वीपों में, किन महाद्वीपों के तटीय भागों में सबसे अधिक सक्रिय ज्वालामुखी पाए जाते हैं। हमें सबसे ज़्यादा ये पता है कि महासागर की बात करें तो हम प्रशांत महासागर में सबसे ज़्यादा ऐसी पेटी है जहां पर सबसे ज़्यादा ज्वालामुखी हैं सक्रिय। लेकिन किन महाद्वीपों की बात, महादेशों की बात करिए, उनके तटीय भाग की बात करें तो तटीय भाग में अमेरिका और एशिया में सबसे ज़्यादा सक्रिय ज्वालामुखी पाए जाते हैं, जिनमें उद्गार हमेशा होता रहता है, ठीक है, याद रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। बात करते हैं कौन से महाद्वीप में एक भी ज्वालामुखी नहीं है, तो एक ऑस्ट्रेलिया की बात आती है जिसकी राजधानी कैनबरा की बात होती है। ऑस्ट्रेलिया की बात करें, पूरे विश्व में अगर ग्लोब पर देखा जाए तो भारत यहाँ पर है, नॉर्थ गोलार्ध में, उत्तरी गोलार्ध में और साउथ गोलार्ध ये है, तो दक्षिणी गोलार्ध में आपका है क्या, बिल्कुल विपरीत दिशा में ऑस्ट्रेलिया है। जब भारत में गर्मी पड़ती है तो यहाँ पर सर्दी पड़ती है, क्योंकि भारत से बीचों बीच से गुजरती है कर्क रेखा और यहाँ से गुजरती है मकर रेखा, तो याद रखना है।
ऑस्ट्रेलिया। क्वेश्चन नंबर, अब हम बात करेंगे यहाँ पर पॉइंट से, जहाँ से क्वेश्चंस बनते हैं। तो सात आठ दस हम जो भी बताएं आपको, और ये रहेगा लास्ट पॉइंट हमारा इस वीडियो का। अच्छी तरीके से कोई क्वेश्चंस की जरूरत नहीं पड़ेगी आपको। विश्व के प्रमुख ज्वालामुखी आपको लिख लेने हैं कॉपी में, जो मैं बताने वाला हूं, और वो कैसे हैं। एक तरफ लिख लेना है ज्वालामुखी का नाम, एक तरफ लिख लेना है स्थिति और देश, ठीक है। अब देखो, सबसे पहली बात करें माउंट काटोपैक्सी। बहुत बार एग्जाम में आता है कि माउंट काटोपैक्सी ज्वालामुखी किस देश का है और कैसा है। उत्पत्ति के आधार पर हमने तीन भागों में बांटा है, सक्रिय ज्वालामुखी, मृत ज्वालामुखी, या फिर उसके अलावा जो है तीसरा है हमारा प्रसुप्त ज्वालामुखी, ठीक है। माउंट काटोपैक्सी एक सक्रिय ज्वालामुखी है जिसको हम नाम देते हैं, देश का नाम देते हैं इक्वेडोर। तो इक्वेडोर का सबसे बेहतरीन जो ज्वालामुखी है सक्रिय जाना जाता है माउंट काटोपैक्सी। माउंट एटना लगभग नाम समान ऐसा लगता है, लेकिन माउंट एटना इटली में है। याद करने का बड़ा आसान तरीका है, इटली से एटना कैसा है, सक्रिय ज्वालामुखी है, ठीक है। दो, दो हो गए। तीसरा कह रहा है स्ट्रोम्बोली। ये तीन बहुत इंपॉर्टेंट तरीके से आपको याद रखना है। स्ट्रोम्बोली सक्रिय ज्वालामुखी है, ये भी कहां पर है, इटली का है। स्ट्रोम्बोली, माउंट एटना दोनों सक्रिय ज्वालामुखी है, इटली के ज्वालामुखी हैं। अगला है विसुवियस प्रसुप्त ज्वालामुखी है, ये भी आपका इटली का है, बहुत इंपॉर्टेंट है विसुवियस। क्यों इंपॉर्टेंट है? क्योंकि ये अभी तक तीनों हमने देखे थे सक्रिय ज्वालामुखी, और ये एक है प्रसुप्त ज्वालामुखी, ये भी इटली का पार्ट है। डेम बंद ज्वालामुखी कहाँ का है? ये ईरान का है। तेहरान की बात होती है, राजधानी की बात होती है। शांत ज्वालामुखी है, मृत ज्वालामुखी है, ठीक है। ये एग्जाम में इतना नहीं पूछा जाता है, लेकिन आपको लिख ले, लिख लेना है। कोह सुल्तान, अच्छा क्वेश्चन है, स्टार लगा लेना। कोह सुल्तान क्वेश्चन टफ बनेगा तो पूछ लेगा कि कोह सुल्तान क्या है। कोह सुल्तान एक ज्वालामुखी है, कहाँ है? ईरान में है। कैसा है? शांत ज्वालामुखी है, ठीक है। अगला है जो हमेशा क्वेश्चन एग्जाम में ट्रेंडिंग में रहता है, क्योंकि जापान का प्रसिद्ध ज्वालामुखी है, हमेशा एग्जाम में बहुत ही सक्रिय रूप से आने वाला क्वेश्चन है कि फ्यूजियामा क्या है? एक ज्वालामुखी है, कहाँ है? जापान में है, और कैसा है? सक्रिय ज्वालामुखी है। बहुत बढ़िया। अगला पॉइंट हमारा बनता है, लास्ट स्टेज पर है हम लोग वीडियो के। मोना लोआ प्रसुप्त ज्वालामुखी है, है कहां पर? हवाई द्वीप में है। मोना लोआ है क्या? एक ज्वालामुखी है, कैसा है? प्रसुप्त है, है कहां पर? हवाई द्वीप में है। एक और बहुत इंपॉर्टेंट किलिमंजारो, हमेशा आपने नाम सुना होगा। किलिमंजारो ज्वालामुखी, हमेशा ये पूछा जाता है कि कहाँ कैसा है ज्वालामुखी, ये नहीं पूछा जाता है कहाँ है। तो याद रखिएगा किलिमंजारो एक आपका मृत ज्वालामुखी का उदाहरण है। मृत ज्वालामुखी का उदाहरण का मतलब है कि वो ऐसी ज्वालामुखी जहां पर उद्गार होने की संभावना अब बिल्कुल नहीं है, न भविष्य में हुई होगी, अब बिल्कुल हो सकती है। पहले हुई थी लेकिन अब भविष्य में कोई चांसेस नहीं है कि ज्वालामुखी का उद्गार होगा।
कटमई ज्वालामुखी को हम नाम देते हैं अलास्का में, ठीक है। कटमई एक ज्वालामुखी है जिसको हम ना-, नाम देते हैं अलास्का में। हम एल्ब्रुज की बात करेंगे, ये जॉर्जिया की ज्वालामुखी है। हम माउंट रेनियर की बात करेंगे, संयुक्त राज्य अमेरिका की है। ये तीनों आपको याद नहीं करनी है, केवल लिख लेनी है। आपके एग्जाम में ये तीनों का कोई क्राइटेरिया नहीं बनेगा। हमने यहाँ पर टाइप करा है, लेकिन फिर भी आपको दो ज्वालामुखी बहुत इंपॉर्टेंट ये बनती हैं, केवल दो ज्वालामुखी आपको देखना है। चेम्बोरोजी ज्वालामुखी जो है वो इक्वाडोर में है और पोपा ज्वालामुखी म्यांमार में है, या पोप ज्वालामुखी। म्यांमार का पोपा आपसे हमेशा पूछा जाता है एग्जाम में, तो ये स्टार में लिख लेना, स्टार में लिख लेना। मैं अभी बताऊंगा कि स्टार में कौन-कौन सी इंपॉर्टेंट है। चेम्बोरोजी ज्वालामुखी जो है वो इक्वाडोर में है और पोपा यानी म्यांमार में है शांत ज्वालामुखी, तो ये दोनों इंपॉर्टेंट है, ठीक है। इसके अलावा आपकी कौन सी इंपॉर्टेंट है, ये वाली इंपॉर्टेंट है और ये वाली इंपॉर्टेंट है, दोनों, ठीक है। पांच हो गई। पांच के बाद आपको विसुवियस इंपॉर्टेंट है और इसके अलावा ऊपर वाली तीनों इंपॉर्टेंट हैं ही। तो पाँच तीन आठ नौ ज्वालामुखी आपको याद रखनी है, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ पर आप सभी के लिए बेहतरीन ये वीडियो पूरा प्रोवाइड हो चुका है। कैसा लगा ये वीडियो? इससे ज़्यादा ना तो कोई क्वेश्चन बनेगा, ना ही कोई पार्ट आपका geography से क्वेश्चंस में छूटेगा। Volcanoes से पिछला पार्ट भूगोल का था, अगला पार्ट ज्वार भाटा का आएगा, ठीक है। सारे पॉइंट पार्ट वाइज खत्म कर देंगे और लास्ट में एग्जाम तक तीन से चार बार क्वेश्चंस भी करा देंगे। जय हिंद, वंदे मातरम। लाइक करके वीडियो को जरूर जाएं, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।